आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन कहता है if the separation between two particles is double the gravitational force becomes half the initial force. तो अपने को चेक करना है स्टेटमेंट सही है या गलत। तो देखो, अगर यूनिवर्स में किधर भी दो पार्टिकल्स है, एक मास एम वन का और एक मास एम टू का, और अगर दोनों में सेपरेशन अगर आर है, तो ये पाया गया कि जो gravitational force है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। एफ जी को मैं gravitational force बोल रहा हूँ, it is directly proportional to product of their masses and inversely proportional to square of distance between them. तो ये दो प्रोपोर्शनलिटी प्रोपोर्शनलिटीज़ है। तो अगर इक्वेशन वन बोल दूँ और ये इक्वेशन टू बोल दूँ, तो इनको कंबाइन किया तो क्या मिलेगा, F G equal to F G is proportional to M one M two upon R square. और मैंने ये प्रोपोर्शनलिटी साइन हटा दी तो क्या मिलेगा, एफ जी इक्वल टू एक कांस्टेंट इंट्रोड्यूस हुआ capital G M one M two upon R square. तो ये कैपिटल जी क्या है, ये यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट बोलते हैं इसको। इसकी वैल्यू क्या रहती है, six point six seven into ten की power minus eleven newton metre square K G की पावर माइनस टू। बोला इसमें अपने को इससे कुछ मतलब नहीं है, लेकिन ठीक है देखते हैं। तो अपने को क्या बोल रहे हैं, the separation between the two particle is double. Separation between two particle is double मतलब जो आर है, जो आर क्या है सेपरेशन है, उसको क्या कर दिया, टू आर कर दिया। तो जो gravitational force है उस पर अपने को इफेक्ट बोलना है, gravitational force पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो देखो मैं पहले लिख देता हूँ सिंपल केस के लिए, F equal to G M one M two upon R square. ठीक है, ये सिंपल केस के लिए हो गया जब M one M two body थे और सेपरेशन आर था। लेकिन आप मैं एफ डैश लिखता हूँ, एफ डैश क्या लिखूँगा, G M one M two, mass तो सेम है, लेकिन आप सेपरेशन क्या कर दिया, टू आर कर दिया, तो क्या आ जाएगा टू आर का स्क्वायर। तो ये क्या आ जाएगा, G M one M two upon four R square. ठीक है, अब देखो G M one M two upon R square ये क्या है, ये एफ लिख सकता हूँ, इनिशियल वाला एफ, तो क्या आ जाएगा एफ ये इनिशियल और ये फोर का फैक्टर नीचे बचेगा। तो आप देख सकते हो जो न्यू फोर्स होगा वो क्या आ जाएगा, इनिशियल का इनिशियल अपॉन फोर। तो जो इनिशियल फोर्स था एफ क्या है, इनिशियल है, इनिशियल फोर्स, तो उसका वन बाय फोर्थ आ जाएगा। लेकिन आपने को इसमें क्या बोला है, the gravitational force becomes half the initial force. Half नहीं बोल, हाफ नहीं बन रहा है, क्या बन रहा है, वन बाय फोर्थ बन रहा है। तो ये तो गलत स्टेटमेंट हो गया। तो ये आपका सही आंसर है कि फोर्स वन बाय फोर बन जाएगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।